राजस्थान में फरवरी माह में भी ठंड का असर अभी तक कम नहीं हुआ है। वहीं मौसम में आ रहे उतार चढ़ाव के चलते लोगों का स्वास्थ्य भी बिगड़ रहा है। बारिश के बाद एक बार फिर ठंड के साथ शीतलहर का प्रकोप प्रदेश के कई जिलों में देखा जा रहा है। लोग ठंड से बचने के लिए फिर से आग के सामने तपने लग गए हैं। वहीं उत्तरी पूर्व इलाकों से प्रदेश में आ रही शीतलहर के कारण ठंड का प्रभाव कम नहीं हो रहा है। सर्दी के बीच मौसम केंद्र जयपुर ने प्रदेश के छह शहरों में शीतलहर की चेतावनी जारी की है, जहां अलवर, भीलवाड़ा, सीकर, चुरू, झुंझुनू और करौली में शीतलहर की चेतावनी जारी की है। खास तौर पर सुबह के समय विशेष सावधानी बरतने की हिदायत दी गई। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश की हवा में नमी और पूर्व दिशा से आ रही ठंडी हवाओं के टकराने से प्रदेश में सर्दी का प्रभाव बढ़ा है। वहीं आगामी तीन दिन तक ऐसा ही मौसम रहने की उम्मीद जताई गई है, जहां जनवरी में पूरे महीने ठिठुरन के बाद भी फरवरी में सब लोग सर्दी से राहत की उम्मीद लगाए बैठे थे। वहीं जनवरी के अंतिम सप्ताह में मौसम ने करवट बदली थी और धूप खिलने से मामूली राहत भी मिली, लेकिन अब फरवरी का दूसरा सप्ताह आमजन को कपा रहा है। दो पश्चिमी विक्षोभ के बाद सर्दी का असर प्रदेश में अभी तक कायम है। न केवल सर्दी बल्कि कोहरे और शीतलहर से भी छुटकारा नहीं मिला है। वहीं आधे से ज्यादा राजस्थान कड़ाके की ठंड में ठंड पड़ रही है।